Hello viewers, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे एक, दो और तीन नंबर के बाल गोपाल की ड्रेस। तो एक ड्रेस रहेगी और तीनों साइज़ के बाल गोपाल को फिट आ जाएगी। तो चलिए हम अपना ब्लॉग स्टार्ट करते हुए बताती हूँ उसके लिए हमको क्या क्या चाहिए। सबसे पहले हमको चाहिए इस तरीके का फैब्रिक। आप देख सकते हैं ये जो फैब्रिक है हमारा, ये जो पतला वाला वो वेलवेट आता है वो है। ये हमें चाहिए नेट का कपड़ा, हमको चाहिए डेकोरेशन के लिए लेसे, ये ज़रूरी नहीं है, आप चाहे तो लें ना तो ना लें। ये चाहिए हमको इंच टेप। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मेन फैब्रिक लेंगे। इसकी मैं आपको लंबाई चौड़ाई बता देती हूँ। आप देखिए इसकी जो लंबाई है कुछ 18 इंच, 18.2 इंच है, पॉइंट टू से फ़र्क नहीं पड़ता, आप सिर्फ 18 इंच लेके भी काम चला सकते हैं। और इसकी जो चौड़ाई है वो करीबन है 2.8 इंच, तो आप इतनी चौड़ाई ले लीजिए। और अब हम क्या करेंगे, इसकी स्लीव्स बनाने के लिए कपड़ा लेंगे। ये देखिए इस तरीके के हमको दो पीस लेने हैं। इसकी मैं लंबाई चौड़ाई आपको बता देती हूँ। इसकी जो लंबाई चौड़ाई हमको जितनी मैंने ली है उतनी ही आपको लेनी है। देखिए चौड़ाई है 2.4 इंच, आपको एग्जैक्ट इतनी ही लेनी है। लंबाई है इसकी 3.6 इंच, तो इतनी ही आपको इसकी लंबाई लेनी है। अब हम क्या करेंगे, ऐसे अस्तर ले लेंगे, अस्तर के ऊपर उल्टा करके हम मेन फैब्रिक को रख लेंगे इस तरीके से। ओके, ये देख सकते हैं आप, मैंने उल्टा करके मेन फैब्रिक को रखा। अब हम क्या करेंगे, इसकी जो नीचे की साइड है वह मशीन चला देंगे, बस नीचे की साइड। तो मैं भी आपको चला के बताती हूँ। देखिए मैंने मशीन चला दी। अब हम क्या करेंगे, कपड़े को पलट लेंगे। जब हम कपड़े को पलटे तो हमको ऐसा अच्छे से पलटना है, एकदम एजेस बनाते हुए, ताकि ये जो ग्रीन कपड़ा है उसका बिल्कुल भी साइड ना दिखे। देखिए हम ऐसे पलटेंगे और ये ग्रीन जो दिख रहा है ना अस्तर, ये बिल्कुल नहीं दिखना चाहिए। तो ऐसे दबा के, अगर आपसे ये नहीं दब रहा हो तो आप ना प्रेस करके भी इसको सेटल कर सकते हैं। तो देखिए अभी इस तरीके से हम ऐसे दबा के इसको एकदम से सेट करके ऐसे इसमें मशीन चला देंगे। तो आप ये देख सकते हैं मैंने इस पर इस तरीके से मशीन चला दी। ये देख लीजिए कहीं से हमें कोई अस्तर नहीं दिख रहा है। अब इसकी जो तीनों साइड बचे, ये वाली साइड, ये वाली साइड और ये वाली साइड, तीनों पे हमको मशीन चलानी है। तो आप ये देख सकते हैं मैंने इस पे ऐसे मशीन चला ली इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, एक्स्ट्रा में जो हमारा कपड़ा बचा हुआ है उसे हम काट देंगे और हमको जो अस्तर लेना है वो जो हमारा मेन फैब्रिक है उसे थोड़ा सा ज़्यादा लेते हुए चलना है, क्योंकि जब हम क्या करते हैं कपड़े को पलटते हैं ना उस टाइम थोड़ा सा अस्तर खिंच जाता है और अस्तर कभी-कभी छोटा पड़ जाता है। इसलिए आप हमेशा अस्तर थोड़ा भले आधा इंच लो पर आपको एक्स्ट्रा लेके चलना है। इस तरीके से हम इस कपड़े को पूरा हटा के इस तरीके से आप देख सकते हैं इसको हम पूरा साफ कर देंगे। ओके, अब हमको क्या करना है, इसकी जो साइड वाली एजेस है, दोनों एज, इधर तरफ वाला साइड और उधर तरफ वाला साइड, ऐसे फोल्ड कर देने। इस तरफ भी एक फोल्ड करना है, फिर ऐसे दोनों फोल्ड करना है और इस पर मशीन चला देनी है। तो मैं आपको मशीन चला के बताती हूँ। आप ये देख सकते हैं मैंने इस पर इस तरीके से ऐसे और इस तरीके से ऐसे मशीन चला ली। अब हम क्या करेंगे, इस पर लेस अटैच करेंगे।
इस तरफ से और इस तरफ से नीचे से और फिर इस तरीके से ऊपर से। तो मैं आपको अटैच करके बताती हूँ। आप ये देख सकते हैं मैंने वैसे अटैच कर दी और अटैच होने के बाद लेस कितनी ब्यूटीफुल लग रही है। अब हम क्या करेंगे, इसकी प्लेट्स बनाएंगे। आप अपने अकॉर्डिंग प्लेट्स बना सकते हैं। अगर देखिए इस तरीके से पहले हमने दो प्लेट्स बनाई, फिर हम पिन लगाएंगे इस तरीके से ऐसे, फिर हम दो प्लेट्स बनाएंगे, एक प्लेट इस तरीके से और फिर इस तरीके से दूसरी प्लेट, और अब हम फिर इस पर पिन लगाएंगे। अपने अकॉर्डिंग प्लेट्स बनाइए। अगर आपके बाल गोपाल एक नंबर है तो प्लेट छोटी छोटी बनाइएगा, दो नंबर है तो थोड़ी सी बड़ी और तीन नंबर है थोड़ी सी बड़ी। और प्लेट बनाने के बाद एक पिन लगाने के बाद एक बार बाल गोपाल का साइज़ ले लीजिए कि उनकी कमर में सही आ रहा है कि नहीं, और फिर इसके ऊपर मशीन चलाइए। तो ऐसे ही तीनों साइज़ के बाल गोपाल को फिट आ जाएगी। देखिए मैं कैसे ऐसे बना रही हूँ, आप भी ऐसे धीरे धीरे इसकी ऐसे प्लेट्स बनाती रहे। आपको ज़्यादा बड़ी प्लेट्स नहीं बनानी, अगर आप ज़्यादा बड़ी प्लेट्स बना लेंगे तो स्कर्ट का साइज बड़ा हो जाएगा। देखिए आखिरी मैंने ऐसे करके इस तरीके से इसको इस तरीके से ऐसे इसमें पिन लगा दी। आप ये देख सकते हैं ये एकदम बन के तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इसके किनारे पर ऐसे मशीन चला देंगे। तो मैं आपको मशीन चला के बताती हूँ। ये आप ये देख सकते हैं ये हमारा स्कर्ट इतना प्रिटी स्कर्ट बन के तैयार हो गया। एकदम इसने सर्कुलर शेप ले लिया। आप देख रहे हैं कितना अच्छा बना है, कितना अच्छा लुक है। आप ये हमारी जो स्लीव्स ली थी वो लेंगे और इसको फोल्ड करेंगे, एक फोल्ड इस तरीके से और दूसरा फोल्ड इस तरीके से, ऐसे इसको चारों एजेस की फोल्ड कर लेंगे। आप ये देख सकते हैं मैंने इसे इस तरीके से इसे फोल्ड कर लिया। अब इसकी चौड़ाई क्या है मैं बता देती हूँ, वन पॉइंट टू इंच है और ये भी वन पॉइंट टू इंच है। हमको इतनी ही रखनी है, इससे कम हमको स्लिप की चौड़ाई नहीं रखनी। अब हम देखिए इस पर ऐसे लेस अटैच करेंगे इस तरफ और इस तरफ। आप अपने अकॉर्डिंग चाहे तो करें चाहे तो ना करें। आप ये देख सकते हैं मैंने इस पर ऐसे लेस अटैच कर लिए। अब हम क्या करेंगे, इसको एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से अटैच करेंगे। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका मेजरमेंट ले लेंगे कुछ इस तरीके से ऐसे, और इस पर ऐसे मार्क कर लेंगे। फिर दूसरी स्ट्रिप भी ले लेंगे और इसको इस तरीके से एक इंच ऐसे मार्क करके इस तरीके से ऐसे अब एक दूसरे के ऊपर रख के एक स्लीव्स के ऊपर दूसरी स्लीव मशीन चला देंगे। तो आप ये देख सकते हो मैंने इस तरीके से सब मशीन चला के इसे सिल लिया है। अब हम किससे क्या करेंगे, हम स्कर्ट को ऐसे बीच में से इस तरीके से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद अच्छे से एकदम इसका बीच वाला पॉइंट निकालेंगे और चौक से इसे मार्क करेंगे इस तरीके से। और जो स्लीव्स पे हमने मशीन चलाई थी इसका ये वाले पॉइंट को मार्क करेंगे। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से यानी स्कर्ट का सीधा और ये स्लीव्स का उल्टा रख के इस तरीके से ऐसे इसे मैं आपको अभी पिन लगा के बता देती हूँ। इस तरीके से आप ये देख सकते हैं, इस तरीके से ऐसे पिन लगा दिए और यहाँ पे ऐसे इसके ऊपर इस तरीके से मशीन चला देंगे। और देखिए ये ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, एग्जैक्ट एकदम एग्जैक्ट साइज आना चाहिए। आपकी स्लीव स्कर्ट से ऊपर हो जाए, ऐसे में स्लीव का साइज कम हो जाएगा। आपको एग्जैक्ट साइज की सिल की मशीन चलानी है। आप ये देख सकते हो ये मैंने मशीन चला दी है और ये देखिए बिल्कुल इसकी जो किनारे है वो एकदम किनार से मिल रही है, ऊपर नीचे नहीं है। तो आप इस बात का प्लीज़ ध्यान रखिए। अब हमको क्या करना है, ये स्लीव्स का देखिए अंदर वाला पोर्शन है, इसको लेना है, साइड लेना है, अंदर वाला जो साइड है वो लेंगे इस तरीके से, और स्कर्ट का बाहर वाला साइड लेके इस तरीके से इसको ऐसे मिला देंगे। देखिए ये दोनों किनारे अच्छे से मिलने चाहिए और ऊपर वाला जो किना जो हमारी लाइन है वो भी एकदम सही मैच होनी चाहिए। तो देखिए मैं इसमें अभी पिन लगा दूंगी इस तरीके से। ऐसे आप भी ऐसे पिन लगा के फिर ही सिलें ताकि स्कर्ट सिलने में आपको आसानी हो, और आप चाहें तो पहले हाथ से भी इसे सिल सकते हैं। ये देखिए तो मैंने इस पर इस तरीके से इसे पिन लगा दी है ये, और देखिए ये बिल्कुल स्कर्ट की एज मिल रही है ना। अब हम दूसरा लेंगे अंदर वाली किनार और स्कर्ट की बाहर वाला किनारा, दोनों किनारे लेके एकदम किनार से किनार मिला के, हमारा बीच में थोड़ी बहुत जगह हो तो चल जाएगी, पर जो बाहर वाले किनारे वो किनार से एग्जैक्ट मिलने चाहिए। ओके, तो इस तरीके से देखिए ऊपर वाली जो कपड़े हैं वो भी एग्जैक्ट मिल रहे हैं ना। अगर आपके ऊपर नीचे हो तो उन्हें सेट कर लीजिएगा, नहीं तो क्या होगा हमारी जो एक हमारी स्लीव्स भगवान के बड़ी हो जाएगी और एक छोटी हो जाएगी। इस तरीके से देखिए मैंने पहले दोनों पे लगा के इसको ऐसा सेट कर लिया है। आप भी ऐसा सेट करके इस तरीके से आप देख सकते हैं। ऐसे यहाँ मशीन चला देंगे, आप ये देख सकते हो मैंने यहाँ इस तरीके से ऐसे मशीन चला दी और बनने के बाद ये कितना प्रिटी लग रहा है, आप ये देख सकते हैं एकदम राउंड शेप में आया है। और मैं आपको ये बता दूं ये जो स्कर्ट का साइज़ है जो ये देख सकते हैं ये वाला तीन नंबर वाले भगवान को छोटा होगा, दो नंबर वाले भगवान को थोड़ा सा बड़ा होगा और एक नंबर वाले भगवान को ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। इससे ये तीनों भगवान जी को सेट हो जाएगा। हम ना लेस को दबा दबा के उसकी पूरी प्लेट्स बना लेंगे। ऐसे जब दबा दबा के प्लेट्स बनाते हैं ना तो स्कर्ट एकदम सर्कुलर शेप में ले लेता है। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को हिट करें। Thank you for watching my channel.